स्वागत है आप सभी का दोस्तों quick hindi पर, मैं हूं abhinav singh. तो आज की क्लास बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, इसलिए सब लोग रेडी हो जाइए। पेन कॉपी लेके बैठे हुए तो बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि इक्यावन मोस्ट इंपॉर्टेंट LibreOffice के क्वेश्चन मैं बताऊंगा इस वीडियो में। उसके बाद इक्यावन नाम का है, आपको सौ से अधिक क्वेश्चंस बनेंगे इस क्लास में, इसलिए जो भी बताऊंगा सीरियसली उसको नोट करना, अच्छे समझना ज़रूरी है। ये बात आपको ध्यान देना है, पूरा एक एक क्वेश्चन सब कुछ ठीक है, क्योंकि आपको बहुत खास होने वाला, बहुत कुछ कवर होगा इस क्लास में, ये बात ध्यान देना है। और आप सभी मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे फॉलो जरूर करना, वहाँ की मेरी आईडी abhinav singh one seven seven, वहाँ पे मुझे आप लोग क्वेश्चन भी भेजना जो आपके एग्जाम में पूछा जाए। आठ बजे डेली क्लास चलता है, तो आठ बजे सब लोग डेली रेडी रहा करो, कभी क्लास मिस मत करना, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट ही बताऊंगा मैं आने वाले दिनों में, ठीक है। और इन सभी क्वेश्चंस का जो ई बुक है ना, उसमें सभी क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेंगे कहीं ना कहीं। ये बात अलग है कि अलग अलग, इसमें तो मैं अलग बता रहा हूँ LibreOffice के, लेकिन उसमें सारे कभी कभी कहीं ना कहीं मिलेंगे ज़रूर आपको। तो उसमें लिंक डिस्क्रिप्शन में ई बुक का, तो जी जो लोग नहीं लिए, जो लेना चाहते हो ले सकते हो उसको। बाकी तो मैं क्लास करा ही रहा हूँ आपको। और वीडियो को लाइक एकदम दबा के करना ज़्यादा से ज़्यादा, ये बात आपको ध्यान में रखना है। चलिए शुरू कर देते हैं फिर। तो आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, सीलिंग 97 और 7 का मान कितना होगा। ये बहुत ही इजी भी है और पॉपुलर क्वेश्चन है। तो देखो इसमें मैं दो क्वेश्चन आपको सॉल्व कराऊंगा, दो तीन क्वेश्चन समझ लो, जो भी आ जाए सब आपको कर ही लेना है। किस तरह से मैं बताता हूँ। जैसे ये सीलिंग है, एक सीलिंग आएगा एक फ्लोर आएगा, ठीक है, दोनों एक दूसरे के समझ लो भाई भाई हैं, छोटे भाई बड़े भाई, इस तरह से देखना है आपको। सीलिंग और फ्लोर में क्या डिफरेंस है? सीलिंग का मतलब क्या होता है पहले समझ। सीलिंग मतलब होता है छत, ये बात सुने हो सब लोग। फ्लोर मतलब होता है फ्लोर मतलब समझते ही हो, फर्श समझ लो नीचे वाला, तो फ्लोर और सीलिंग। तो सीलिंग और फ्लोर का मतलब होता है कि जो नाइन्टी सेवन यहाँ पे दिया हुआ है और यहाँ पे जो दिया होता है जैसे सात दिया हुआ है, सात से डिविजिबल होना चाहिए। जैसे सात से जब डिवाइड करोगे सत्तानवे को तो कटेगा ही नहीं। देखो चौदह सत्ते अट्ठानवे होता है और तेरह सत्ते इक्यानवे होता है, तो इक्यानवे कट रहा है और अट्ठानवे कट रहा है, तो इन दोनों में से एक उत्तर होगा आपका, जो भी है। जैसे यहाँ पे सत्तानवे और सात लिखा है, कुछ भी दे दें, इससे मतलब नहीं है। तो सात से आपको डिवाइड करना है, तो सत्तानवे के पहले तेरह मतलब इक्यानवे आता है, तेरह से कटेगा वो, और चौदह से अट्ठानवे, ये हो गया। तो सीलिंग हो तो आपको बड़ा वाला करना है अट्ठानवे, सीलिंग हो तो बड़ा वाला करना है अट्ठानवे, और वहीं पे फ्लोर हो जाए तो आपको इक्यानवे कर देना है। आपको एक बार मैं कैल्क में ले चल के इसको कॉपी कर लेता हूँ और कैल्क में, कैल्क का क्वेश्चन है ये, यहाँ पे दिखा भी देता हूँ प्रैक्टिकली। जैसे इसमें पेस्ट कर दूंगा जब मैं तो एंटर करूँगा तो देखो अट्ठानवे आ गया।
सीलिंग है अट्ठानवे आ गया। सीलिंग के जगह पे हम कर देते हैं फ्लोर। एकदम आराम से समझना है, कोई टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आज का वीडियो खास होने वाला है आपके लिए। सीलिंग में देखो इक्यानवे हो गया, मतलब दो क्वेश्चन आपने आसानी से सीख लिया ये, प्लस उसके अलावा जो भी वैल्यू यहाँ पे बदल देंगे तो क्या हुआ, तो आपको वैल्यू बदल देंगे, सत्तानवे कुछ भी कर देंगे, कुछ भी कर देंगे तो आप कर लोगे, मतलब कई सारे क्वेश्चन आपने इससे सीखा। तो ध्यान देना, फ्लोर हो तो कम वाला, सीलिंग हो तो ज़्यादा वाला, डिविजिबल होना चाहिए बस। ये हो गया एक। दूसरा है libreoffice सॉफ्टवेयर कहाँ पर चला सकते हैं, मैक ओएस में चला सकते हैं, लिनक्स में चला सकते हैं, विंडोज़ में, या फिर तीनों में चला सकते हैं। तो इसका तो सिंपल सा उत्तर होगा, आप तीनों में चला सकते हैं, है ना। ये बात ध्यान देना, तीनों में हम इसको चला सकते हैं, libreoffice को हम हर जगह यूज कर सकते हैं आसानी के साथ। ये देखो यहाँ पे क्या है, libreoffice writer स्टेटस बार में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है। Simple question, most important question है ये। अब इससे भी बहुत कुछ सीखोगे आप। पहली बात सीख लोगे स्टेटस बार क्या होता है, दूसरी बात क्या क्या प्रदर्शित होता है ये भी जान लोगे, और क्या नहीं होता ये भी जान लोगे। ठीक है, सीधा हम आपको libreoffice writer में ही लेके चला चलते हैं। अब ये है राइटर। अब देखो राइटर में सबसे ऊपर जो होता है उसको बोलते हैं टाइटल बार, जहां पे अनटाइटल थ्री libreoffice writer लिखा हुआ है ऊपर, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन यहाँ पे होता है टाइटल बार। उसके बाद होता है ये मेनू बार, फिर ये सब उसमें कई सारे बार उसमें होते हैं, जिसको फॉर्मेट मेनू बहुत सारी चीज़ें उसमें दिया होता है, जिसको स्लाइड बार और कहने का मतलब इसको टूल बार बोलते हैं, कई सारे टूल बार में होते हैं। ठीक है, अब नीचे सबसे स्टेटस बार होता है, सबसे नीचे किसी भी डॉक्यूमेंट में सबसे नीचे स्टेटस बार होता है। अब स्टेटस बार में देखो क्या क्या लिखा होता है, पेज वन ऑफ वन, मतलब पेज लिखा है, पेज नंबर कि भाई एक बाई एक है, अभी एक ही खुला है तो वन बाई वन लिखा हुआ है, प्लस जीरो वर्ड, इसमें कुछ लिखा नहीं तो जीरो वर्ड, जीरो करेक्टर कुछ लिखा ही नहीं तो जीरो, जैसे कुछ लिख दूंगा देखो वन करेक्टर वन वर्ड बन गया। डिफ़ॉल्ट स्टाइल, स्टाइल आपका डिफ़ॉल्ट है, और उसके बाद यहाँ पे देखो ये परसेंटेज जोम वगैरह बताते हैं, ये सब सारी चीज़ें यहाँ पे है। तो क्या क्या नहीं है देखो, टोटल करेक्टर हाँ उसमें था, वर्तमान पृष्ठ संख्या ये भी था, शब्दों की संख्या ये भी था, कंप्यूटर का नाम उसमें नहीं दिया हुआ था। हमारा उत्तर हो गया कंप्यूटर का नाम, मोस्ट इंपॉर्टेंट सीखा आपने कई सारी चीज़ें। libreoffice Calc में सेल के अंदर एक नई लाइन या पैराग्राफ बनाने के लिए कंट्रोल के साथ कौन सी की का इस्तेमाल करते हैं, ये तो मान लो सिंपल सा क्वेश्चन है, बताइए कौन सा करोगे। ज़्यादा टाइम मतलब समझाने के लिए इसलिए समझा रहा हूँ, ज़्यादा ज़्यादा आपको टाइम दूंगा नहीं। देखो सिंपल सी बात है, कैल्क पूछे या फिर कोई सा भी पूछे, कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करने पे ही हमारा पैराग्राफ आसानी से बन जाता है, तो एंटर हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। यदि आप कोई दस्तावेज साझा करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लोग बस इसे देख सकें और इसे संपादित एडिट ना कर सकें, तो आपको किसका उपयोग करना चाहिए। अब इसमें देखो कई सारी बातें हैं। ये आप libreoffice की बात करो तो या फिर एम एस ऑफिस की बात करो तो, या फिर कोई सा भी टेक्स्ट एडिटर हो उसकी बात करोगे तो इसमें वही एक ही उत्तर आने वाला है। ठीक है, एडिट नहीं कर सकते। तो आप जब देखो ओडीटी मतलब होता है टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, ओडीटी मतलब राइटर वाला जो होता है उसको ओडीटी बोलते हैं। डॉक्स मतलब ये डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है, ये सारे, ये है राइटर का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन, डॉक्स है एम एस वर्ड का फाइल एक्सटेंशन, पीडीएफ ही आपका उत्तर होगा पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। पीडीएफ में आप देखते होंगे एडिट करने का विकल्प नहीं होता है। डॉक और डॉक्स दोनों एम एस वर्ड के फाइल एक्सटेंशन होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, libreoffice writer में save auto recovery in minutes विकल्प में अधिकतम वैल्यू कितनी होती है। अब देखो इसमें अधिकतम पूछा है, लेकिन हमारा क्वेश्चन कितना बन सकता है, तीन, मिनिमम, मैक्सिमम, डिफ़ॉल्ट, है ना। इसमें क्या पूछा, अधिकतम, न्यूनतम और डिफ़ॉल्ट, तीन क्वेश्चन बनेगा, सीधी सी बात है। और तीनों आपको मालूम होना चाहिए, नोट कर लोगे, कर लोगे सब लोग तो बहुत अच्छा रहेगा। तीन क्वेश्चन इसमें बनेगा आपका आसानी के साथ। सौ में बात, सौ से नहीं बल्कि हम, मुझे लग रहा है डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन आज आप सीखने वाले हो। बताओ तो इसमें जो भी आपने मतलब आपका उत्तर जो भी आ रहा हो, अब चलते हैं सीधा libreoffice writer में और आपको वहीं सीधा दिखाता हूँ। जिससे इसमें क्या करना है, आपको राइटर में जाके टूल्स मेनू में चले जाना है। टूल्स मेनू में सबसे नीचे जब देखोगे तो ऑप्शन का विकल्प दिखेगा। ऑप्शन के विकल्प में जाने के बाद इसको थोड़ा नीचे यहाँ पे देखो ऐसा दिखेगा। यहाँ जो देखो लोड एंड सेव है, देख रहे हो, लोड एंड सेव में जब आप क्लिक करोगे तो देखो यहाँ जनरल पे जब जाओगे तो देखो ये save auto recovery information every ten minute, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दस मिनट लिखा हुआ है। तो एक बात नोट कर लो आपकी, बाय डिफ़ॉल्ट दस होना चाहिए। अब हमको जानना है मैक्सिमम कितना होगा, पहले मैक्सिमम समझ लेते हैं फिर मिनिमम समझ लेंगे। अब देखो मैं करते चले जा रहा हूँ, कहाँ तक रुकता है मुझे भी नहीं पता। सिक्सटी पे रुका, मतलब मैक्सिमम हो गया आपका सिक्सटी। अब मिनिमम पे चले आता हूँ सीधा नीचे लेके, मिनिमम कहाँ तक रुकता है ये भी देख लेते हैं फटाफट। आपके सामने ऑटो रिकवरी मतलब इतनी देर में ऑटोमेटिक ये सेव हो जाएगा। मिनिमम एक, मैक्सिमम सिक्सटी और बाय डिफ़ॉल्ट कितना था दस। तो तीन क्वेश्चन सीख लिया, मैक्सिमम सिक्सटी, मिनिमम वन, किसी में वन कर देता हूँ, किसी में वन कर दिया और किसी में दस कर देता हूँ। देखो ये, ये हो गया बाय डिफ़ॉल्ट, ये हो गया मिनिमम, ये हो गया मैक्सिमम। ठीक है, तीनों नोट कर लो, तीनों क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। libreoffice writer का डिफ़ॉल्ट हाईलाइट कलर, अब देखो इसमें कंफ्यूज इसलिए नहीं होना है आपको, ये क्या कह रहा है कि डिफ़ॉल्ट हाईलाइट कलर, ध्यान देना। तो बैकग्राउंड कलर दुनिया भर का कलर होता है, लेकिन ये क्या बोल रहा है कि डिफ़ॉल्ट हाईलाइट कलर, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट हाईलाइट कलर जब पूछे तो आपको येलो पे ही कर देना है बस, क्योंकि इसका डिफ़ॉल्ट हाईलाइट कलर येलो ही होता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, libreoffice पावर पॉइंट किस नाम से जानते हैं।
चलो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मान लो ये तो कर लोगे आप, लेकिन समझने की जरूरत ये है, पावर पॉइंट नहीं बल्कि प्रेजेंटेशन भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रेजेंटेशन लिख देता हूं मैं, नहीं तो कंफ्यूजन ना हो आपको, इसीलिए प्रेजेंटेशन। तो LibreOffice पावर पॉइंट या फिर प्रेजेंटेशन किस नाम से जानते हैं? तो इम्प्रेस के नाम से जानते हैं। ये उत्तर आपका हो गया। और राइटर को हम बोलते हैं वर्ड प्रोसेसिंग। क्या बोलते हैं? Word processing. और कैल को बोलते हैं स्प्रेडशीट। तीनों बातें, डॉक्यूमेंट बोलते हैं राइटर को या फिर वर्ड प्रोसेसिंग, कैल को बोलते हैं स्प्रेडशीट और इम्प्रेस को बोलते हैं प्रेजेंटेशन। तीनों नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। रिजल्ट ऑफ राउंड, देखो सेम क्वेश्चन वही वाला आपके सामने आ चुका है, नहीं राउंड का ही, सॉरी, मतलब अभी इसके पहले मैंने क्या बताया था, फ्लोर और सीलिंग, ये क्या है? राउंड है। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। राउंड एंड ट्रंक, दो तरह का क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेंगे, राउंड एंड ट्रंक। तो इसमें भी कई सारी बातें होती हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक फार्मूला का वीडियो स्पेशली मैं बना दिया हूँ, आपके प्लेलिस्ट में दिया हूँ, ट्रिपल सी फुल कोर्स वाले में होगा नहीं, LibreOffice वाले में होगा, तो उसको जरूर देख, LibreOffice वाला ज़रूर देख लेना आप सभी। तो इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, एक्चुअली सेम क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ये वाला कर लिया मैंने कॉपी और लेके चलता हूँ। टाइम आज जा सकता है ज़्यादा, वो अलग बात है, लेकिन आप सीखोगे बहुत कुछ, इतना जान लेना बस। अब देखो इसमें 200 आ गया। 200 क्यों आया? क्योंकि पहले देखो माइनस दो लिखा हुआ है। अब माइनस दो का मतलब साफ है, ये क्या करेगा कि दो जो आखिरी के दो हैं उसको जीरो बना देगा, ठीक है, जीरो बना देगा। लेकिन ये 175 है तो इसको 100 होना चाहिए, लेकिन ये हो गया 200, बढ़ गया। बढ़ा क्यों? क्योंकि ये जो सात है बीच में, जो आखिरी जैसे सात है, सॉरी चलिए इसको सही कर देता हूँ मैं, आखिरी के जो सात है अगर जीरो से लेके फाइव तक, जीरो से लेके फोर तक सॉरी है तो सेम वैल्यू देगा। जैसे यहाँ पे सात के जगह पे मैं कर देता हूँ फोर, अभी देखो खुद ही समझ जाओगे आप। फिर सेंटर किया, देखो सौ आ गया। मतलब आप जीरो से लेके फोर तक करोगे तो सेम वैल्यू एक है तो एक ही दे देगा, और अगर पाँच से लेकर जैसे सात था वहाँ पे, या फिर पाँच ही कर दोगे तो भी देखो बढ़ गया, दो सौ हो गया, पट से एक बढ़ जाता है तुरंत। मतलब यहाँ पे जीरो से लेके फोर तक होगा तो सेम वैल्यू आएगी, अगर फाइव से लेके नाइन तक हो गया तो वैल्यू एक के जगह पे दो सौ हो जाएगा, मतलब दो हो जाएगा, कुछ भी वहाँ पे रखोगे तो भी। और ट्रंक वाले में क्या होता है, बदलता नहीं है, दोनों में डिफरेंस क्या है देख लो। ट्रंक वाले में वो नहीं बदलेगा, देखो ट्रंक में पाँच लिखो सात लिखो, यहाँ पे देखो पाँच है तो भी नहीं सौ आ रहा है, यहाँ पे आप सात लिख दो आठ लिख दो तो भी देखो सौ आ रहा है। मतलब ट्रंक में नहीं बदलेगा, राउंड में बड़ा छोटा डिपेंड करता है। तो इसमें राउंड है तो दो सौ होगा, अगर यही ट्रंक होता तो सौ आता।
राउंड में दो बातें हैं, जीरो से लेके फोर तक सेम, फाइव से लेके नाइन तक बढ़ जाएगा, लेकिन ट्रंक में कुछ भी होगा बढ़ने वाला नहीं है, दोनों में यही डिफरेंस है। चलिए अगला चलते हैं। कैल्क में है जैजर क्या क्या मतलब होता है, फार्मूला एरर है, सेल साइज स्मॉल है, रो साइज स्मॉल है, या फिर कोई नहीं। थोड़ा स्लो स्लो तो मैं नहीं चल रहा हूँ, लेकिन आपको लगेगा स्लो क्योंकि टाइम आज जाएगा। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है सारे, समझा देता हूँ मैं आपको इसको भी। अब देखो तीन है जाने का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो, थोड़ा दिखाता हूँ सीधा कैल्क में ले चल के। अब देखो जैसे आप यहाँ पे सबसे पहले बराबर लगाना ज़रूरी है, नाउ फंक्शन लिखते हो और ब्रैकेट बंद कर देते हो, देखो है जाए है जाएगा, क्यों आया पता है, अभी दिखाता हूँ आपको। जैसे इसको बढ़ाओगे आप, देखो ये पूरा हो गया कि नहीं हो गया, जैसे इसको घटाओगे आप फिर है जाए जाए, मतलब सेल साइज छोटा था इस वजह से तीन बार हैश दे रहा है ये। और नाउ फंक्शन का मतलब क्या सीखा आपने, देखो दो दो क्वेश्चन इसमें बन गया आपका। नाउ फंक्शन से आपने सीखा कि डेट एंड टाइम देता है, डेट और टाइम दोनों दे देता है। देखो फिर से बढ़ाता हूँ मैं, डेट एंड टाइम दे दिया और घटा दिया, हैज हैज दे दिया, तो घटने का मतलब सेल छोटा है इसलिए तीन है जा रहा है। एक चीज़ सीखा एरर, दूसरा आपने सीखा कि नाउ फंक्शन से डेट और टाइम आपका देगा, सेल साइज इज स्मॉल आपका उत्तर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, एक ही समय में किसी संदेश को कई लोगों को भेजना हो तो क्या करेंगे, macro, mail merge, macro mail merge या फिर कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। मेहनत कर रहा हूँ तो इसलिए आप लोग भी अच्छे से मेहनत से सारा नोट कर लेना और अच्छे से पढ़ो, मजाक मत करना। नहीं सोच रहे हो आपकी एकदम सिंपल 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 क्वेश्चन पढ़ के आप सोच रहे हो कि ऐसा नहीं है, मतलब सीरियसली डीपली पढ़ो अच्छे से एकदम। पूरा मास्टर क्लास, जैसे मैंने आपको बताया, पूरा मास्टर क्लास कंप्लीट करो, प्लस पूरा सुपर क्लास कंप्लीट करो, प्लस जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसको पढ़ते चलो, पास हो जाओगे तभी पास भी हो पाओगे, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी आपके लिए। बहुत लोग को पता है, पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं मैं कह रहा कि इसका उत्तर आपका मेल मर्ज वैसे हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है what does sum if function do. Sum if function क्या करता है, सम इफ फंक्शन क्या करता है, ये तो सिंपल इंग्लिश में, मतलब कुछ इंग्लिश में कुछ हिंदी में, ऐसे मैं मिक्स तो पढ़ाता ही हूँ मान लो। अब देखो सम इफ फंक्शन क्या करता है, थोड़ा सा ये भी समझ लो। जैसे सम इफ फंक्शन क्या करता है, जैसे कुछ डी में दिया है मैंने, वन लिख दिया वन, और डी टू में मैंने लिख, इसमें लिख दिया दो, ऐसे कुछ भी लिख दे रहा हूँ मैं, इसमें थ्री, फिर इसमें थ्री, फिर इसमें फोर, इतना लिख दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू लाना है सम इफ लगा के, यहाँ पे पहले बराबर लगाना ज़रूरी है, फिर लिख दो सम इफ, ठीक है, सम इफ लिख दिया आपने, फिर ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट क्लोज, फिर उसके बाद रेंज सेलेक्ट करना है। रेंज मतलब कहाँ से कहाँ, सम मतलब जोड़ना, इफ मतलब अगर, यदि, कंडीशन देना है आपको। तो एक से लेके चार तक सेलेक्ट कर लिया मैंने, मतलब यहाँ से यहाँ तक रेंज है। फिर उसके बाद रेंज लिखने के बाद फिर से कॉमा आपको लगाना है, फिर क्रिटेरिया लिखना है। जैसे क्रिटेरिया मैंने क्या लिया थ्री, क्रिटेरिया मैंने थ्री का मतलब सिर्फ थ्री को ही जोड़ेगा, बाकी को जोड़ेगा ही नहीं। फिर से रेंज सेलेक्ट करने की बात कर रहा है, फिर से कर लिया मैंने यहाँ तक, फिर उसके बाद ब्रेकट कर दिया मैंने, यहाँ पे कर दो ब्रेकट, क्लोज, हमारा काम खत्म। एंटर किया, देखो छः आया। छः क्यों आया? क्योंकि इसने क्या जोड़ा, सिर्फ तीन और तीन को जोड़ दिया, बाकी कुछ भी नहीं जोड़ा। मतलब देखो adds up cell values based on a condition, मतलब वैल्यू को जोड़ो बेस्ड ऑन कंडीशन, कंडीशन के हिसाब से वैल्यू को जोड़ना है। तो ये हमारा उत्तर भी यही हो गया, मतलब वैल्यू को ये जोड़ता है लेकिन कंडीशन के हिसाब से। इफ़ का मतलब एक कंडीशन लग गया। चलो कैल्क में फार्मूला स्टार्ट होता है, देखो अभी बार बार बता रहा था आपसे, बराबर से स्टार्ट होता है, इसमें ज़्यादा सोचना ही नहीं है। कैल्क में फार्मूला बराबर से स्टार्ट होता है। अब देखो मैक्सिमम जूम राइटर में कितना हो सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपके सामने इसे राइटर था, ये देखो राइटर था। अब इसमें देखो अभी सौ परसेंट है, बाय डिफ़ॉल्ट हंड्रेड परसेंट है। अब इसको मैक्सिमम कर देता हूँ, देखो मैक्सिमम छः परसेंट, देखो छः सौ परसेंट लिख के आ रहा है, है कि नहीं, छः सौ परसेंट आ रहा है। मिनिमम भी देख लो, मैक्सिमम आपने देखा छः सौ, मिनिमम भी देख लो, सारा देखते चलो। मिनिमम क्या है, बीस परसेंट आया, मतलब मैक्सिमम छः सौ, मिनिमम बीस। देखो मिनिमम बीस दिया है, मैक्सिमम छः सौ दिया है। एक चीज़ जाना आपने, इसका पूछा राइटर का मैक्सिमम। अब ये है इम्प्रेस का मैक्सिमम, लिख देता हूँ मैं, ये है इम्प्रेस का मैक्सिमम और ये है कैल का मैक्सिमम, चार सौ है कैल का मैक्सिमम, ठीक है, ये जान लिया। बाकी, बाकी तो बीस बीस होता है उन दोनों का, और कैल इम्प्रेस का मिनिमम पाँच होता है, पाँच परसेंट मात्र, पाँच परसेंट तक आप कर सकते हो। ये सब नोट डाउन कर लेना फटाफट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। libreoffice writer में बाय डिफॉल्ट फॉन्ट कितना होता है, था लिखा है, कितना है, कितना होता है, जो भी है, कितना होता है मान लो, ठीक है, बताइए। राइटर की बात कर रहा है, अभी बार बार आप देख भी रहे थे राइटर, फिर से देख लेता हूँ मैं। देखो यहाँ क्या लिखा बारह, बाय डिफॉल्ट है बारह, और कैल्क पूछे तो देखो दस, कैल्क पूछे तो दस, राइटर पूछे तो बारह। हमारा उत्तर क्या हो गया बारह। दोनों नोट कर लो फटाफट, कैल्क में दस, राइटर में बारह। मिनिमम मैक्सिमम पूछता है, ये भी देख लेते हैं फटाफट। मिनिमम मैक्सिमम सब में एक ही होता है सेम। देखो इसी तक समय ये भी देख लेता हूँ। मिनिमम देखो छः है, ये ड्रॉप डाउन मेनू इसको बोलते हैं। ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम छः होता है और मैक्सिमम 96 होता है। नोट कर लो सब, मैक्सिमम 96 होता है, बाय डिफॉल्ट बारह था। अब ये तो ड्रॉप डाउन मेनू की बात हो गई। वैसे डायरेक्टली अगर करना है तो जैसे यहाँ पे लिख दिया आपने जीरो, एंटर किया, देखो दो आ गया ऑटोमेटिक, मतलब इसमें दो कम से कम दो हो सकता है। ड्रॉप डाउन मेनू में छः हो सकता है, लेकिन वैसे करोगे तो दो हो सकता है। और मैक्सिमम मान लो मैंने लिख दिया एक हज़ार, देखो एक हज़ार लेता है, एंटर किया तो एक हज़ार ना लेके ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन, मतलब एकदम मैक्सिमम करोगे तो ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन हो जाएगा, और वैसे करोगे तो छियानवे था। ये सब सारे पर नोट कर लेना। LibreOffice by default file extension कितना होता है, LibreOffice by default file extension बताइए आपको।
नेम पूछ रहा है, फाइल एक्सटेंशन का नेम पूछ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट अलग क्वेश्चन है ये, ध्यान से समझो इसको। तो इसमें क्या है, libreoffice जैसे राइटर में कर देता हूँ, राइटर के समझ लो, बता तो तीनों दूंगा आपको मैं, तीनों बता दूंगा मैं, लेकिन राइटर क्वेश्चन समझ लो राइटर का है, लेकिन तीनों आपको बताना है, तीनों जान लेना है। मतलब पहले राइटर का बताइए। तो देखो मैं पता चलता हूँ आपको, प्रेजेंटेशन पूछे तो ओपन डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन, मतलब अगर इम्प्रेस पूछे तो ओडीपी, अगर कैल्क पूछे तो ओडीएस ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट, और अगर राइटर पूछे तो ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट। ठीक है, ये हमारा उत्तर हो गया टेक्स्ट, ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट। चलिए नेक्स्ट, कैल्क में टोटल कॉलम में 1024 XFD होता है, ये सही बात है गलत है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। देखो कैल्क में कॉलम की संख्या तो 1024 होता है, 1024 ही होता है, एकदम 100% सही बात है ये। कितने कॉलम होते हैं? 1024 कॉलम होते हैं। लेकिन XFD ये एक्सेल में आखिरी सेल होता है। देखो आखिरी कैल्क दिखाता हूँ, आखिरी कॉलम, जैसे ये है हमारा कैल्क। अब कैल्क में आखिरी कॉलम में जाने की शॉर्टकट की भी जान लो, कंट्रोल प्लस राइट एरो। मैंने कंट्रोल प्लस किया, राइट एरो प्लस किया, देखो आखिरी में आ गया। आखिरी में क्या लिखा है? ए एम जे, मतलब आखिरी सबसे जो होता है कॉलम, किसका एड्रेस क्या होता है? ए एम जे। यहाँ पे लिखा है एक्स एफ डी, ये गलत, फॉल्स। आपको नोट ये कर लेना है कि आखिरी जो होता है वो ए एम जे, यही तो था ए एम जे। ठीक है, ये बात आपको एकदम अच्छे से नोट कर लेना है, ज़रूरी है। एम जे एक सौ हज़ार चौबीस सही है, लेकिन एम जे। हाइपरलिंक की शॉर्टकट की बताइए, हाइपरलिंक की शॉर्टकट की क्या होती है? तो कंट्रोल प्लस के होता है, बहुत पॉपुलर है ये। और कंट्रोल प्लस एल होता है लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए, कंट्रोल प्लस एच होता है फाइंड एंड रिप्लेस के लिए होता है। वैसे जो कहीं भी फाइंड करो और रिप्लेस करो, इसके लिए होता है कंट्रोल प्लस एच। और कंट्रोल प्लस एफ होता है सिर्फ फाइंड के लिए, वैसे होता है। चलो ये देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वैसे कैल्क में ऑल कॉलम का सम कौन सा होगा? पूरे कॉलम को जोड़ देना है आपको, पूरे कॉलम को यहाँ से जैसे स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक जोड़ना है कॉलम को। कॉलम तो ये होता है, ये ऊपर से नीचे तक ये सारे कॉलम हैं, ठीक है, ए एम आई नीचे तक चले जाओगे सारे कॉलम है। तो कॉलम को जोड़ने के लिए क्या है, पहले रो की संख्या मालूम होनी चाहिए, क्योंकि भाई देखो row one, row two, row three ऊपर से लेके जब नीचे तक जाओगे आप तभी तो कॉलम जोड़ पाओगे। A one column, A column को जोड़ना है मान लो, तो ए वन से लेके one zero four eight five seven six आपका पहला ही उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें बराबर भी नहीं लगा है। बाकी तो ये भी one zero four eight five seven six, कुल मिला के ये वाला उत्तर मतलब ए वन से लेकर A one zero four eight five seven six तक जोड़ने का फार्मूला यही है। हेडिंग वन की शॉर्टकट की, अब हेडिंग वन में पूछा जरूर है, लेकिन आपको कई सारी बातें आप सीखने को आपको मिलेगा इसमें, तीन चीज़ें मिलेगा, मतलब हेडिंग वन टू थ्री तीनों मालूम होना चाहिए। ये तो आपको दिखाता हूँ, जैसे आप पता होना चाहिए, जैसे ही आप राइटर में स्टाइल में जाओगे, देखो ये हेडिंग वन का control plus one, heading two का कंट्रोल प्लस टू, हेडिंग थ्री का कंट्रोल प्लस थ्री और टेक्स्ट बॉडी का कंट्रोल प्लस जीरो। ये चार शॉर्टकट की चारों आपको मालूम होना चाहिए। हमारा उत्तर है ये वाला, बाकी आप नोट कर लेना। डेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है, डेट इंसर्ट करने की और टाइम इंसर्ट करने की दोनों आपको मालूम होना ही चाहिए, ठीक है। तो दोनों आपको मालूम होना ही चाहिए, तो आज से आप दोनों पता भी चल जाएगा आपको। तो इसमें डेट पूछ रहा है, डेट का control plus semi colon note कर लेना, और टाइम का control plus shift plus semi colon. ये है टाइम का, ये है टाइम का और ऊपर वाला है डेट का, याद रखना है। कैल्क का क्वेश्चन था वो भी। LibreOffice Calc में उस फार्मूले को प्रदर्शित करता है जो ब्लड शुगर नाम से परिभाषित एक नामित सीमा का औसत है। मतलब आपको औसत निकालना है, ठीक है, कोई सा भी औसत निकालना है, कहने का मतलब यही सीधी सी बात है। तो किस फार्मूला को आप अप्लाई करोगे? तो इसमें पहली बात तो बराबर लगाना जरूरी होता है, ये बात तो कभी भूलना नहीं है आपको एग्जाम में भी, यहाँ से भी एग्जाम में भी। और अब ये जानना जरूरी है, एवरेज वाले में पूरा एवरेज लिखा जाता है कि शॉर्ट वाला एवरेज लिखा जाता है, दो दो चीज़ आपको मालूम होना चाहिए। तो आपका उत्तर ऊपर वाला ही होगा, क्योंकि एवरेज वाले फार्मूला में पूरा एवरेज लिखा जाता है, ठीक है, शॉर्ट नहीं, जैसे बहुत सारे में शॉर्ट भी लिखते हैं, लेकिन इसका पूरा एवरेज लिखा जाता है, तो हमारा उत्तर ए नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे सामने A one and A two को किस फार्मूला से जोड़ते हैं, ये भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। पहली बात तो आपको बराबर लगाना जरूरी है, ऊपर दो कैंसिल हो गए क्योंकि बराबर नहीं है, नीचे दोनों में बराबर लगा हुआ है, लेकिन सी नंबर पे A one plus A two direct लिख दिया गया है, डी नंबर पे ए वन करके कॉलन लगा के ए टू लिखा हुआ है। कॉलन लगाने के बाद यहाँ ये लिखना ज़रूरी होता है कि आपको क्या लगाना है, क्या निकालना है, जैसे सम जोड़ना है तो उस जोड़ना के बारे में सम लिखना है, गुणा करना है उसके बारे में, जो भी करना है उसके बारे में लिखना ज़रूरी होता है, ठीक है। यहाँ नहीं लिखा हुआ इसलिए भी गलत हो गया, बचा आपका सिर्फ यही। तो आप डायरेक्ट जोड़ भी सकते हो, कैल्क में डायरेक्ट जोड़ सकते हो, कैल्क हो या फिर एक्सेल, डायरेक्ट आप वही देसी फार्मूला लिख, लिख के जोड़ भी सकते हो, जोड़ना है अगर कुछ तो, ठीक है। उत्तर आपका हो गया फाइंड क्वेटन फाइव टू। इसका मतलब क्या होगा, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और आपको कैल्क में ले जाके अच्छे से समझा देता हूँ। कुछ भी आ जाए ये वाला फार्मूला आप कर ही लोगे आसानी के साथ।
क्योंकि मुझे पता है गुणा भाग जोड़ घटाना तो सबको आता ही है। ये कर दिया मैंने पेस्ट और ये एंटर देखो यहाँ पे निकाल रहा हूँ मैं, दो आया। दो क्यों आया? क्योंकि दो दूना चार होता है, उससे बाकी किस, बस मतलब दो का पहाड़ा पढ़ना, जैसे डिवाइड करना है दो से, जो भी डिविजिबल नंबर वही लिख दो, कितना रिमाइंडर बचा क्या बचा, किसी से आपको कोई मतलब नहीं है। जैसे यहाँ पे पाँच था, यहाँ पे मैंने लिख दिया सात, सात क्या दो तीन छः आना चाहिए, तीन, देखो तीन आया। यहाँ पे सात के बजाय जो भी लिख दो, मतलब समझ गए आप, डिविजिबल नंबर आएगा बस। यहाँ तो दो दूना चार, तो दो आपका उत्तर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू shortcut key किसके लिए प्रयोग होता है। अब देखो ये जरूरी नहीं कि libreoffice में प्रयोग होता हो, libreoffice तो होता ही, मान लो एक हर जगह होता है, हर जगह होता है, जैसे एम एस ऑफिस में भी होगा, libreoffice में भी होगा। ये क्या करेगा, close current window, close current window. अब देखो क्लोज libreoffice और क्लोज करंट विंडो दोनों में डिफरेंस क्या है समझो। क्लोज libreoffice का मतलब होता है कि libreoffice में भाई कैल्क भी हो सकता है, राइटर भी हो सकता है, इम्प्रेस भी, तीनों अगर ओपन है तो तीनों को अगर साथ में ओपन करना हो तो आपको कंट्रोल और प्लस करके क्यू का इस्तेमाल करना होगा। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ। क्यू का इस्तेमाल करना होगा अगर आपको libreoffice टोटली, लेकिन ये कंट्रोल प्लस डब्लू सिर्फ एक विंडो को बंद करे। कौन सा विंडो? कैल्क खोला है, कैल्क को बंद कर देगा, सिर्फ एक ही को करेगा, जो भी करना चाहोगे, बस सिंपल सी बात है। प्रोडक्ट टू सम फाइव सेवन का मान कितना होगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी कर लेता हूँ कॉपी और लेके चलता हूँ सीधा, उसमें समझा भी देता हूँ, बता भी देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे वैल्यू आएगा, यहाँ पे कर दिया पेस्ट, चौबीस आया, चौबीस क्यों आया समझ लो। सम का मतलब होता है जोड़ना, तो आप पढ़े हो बोडमास रूल सब लोग पढ़े हो ना बचपन में, मैथमेटिक्स में पढ़ाया जाता है सब कुछ, कि सबसे पहले ब्रैकेट को तोड़ते हैं, उसके सबसे पहले ब्रैकेट को तोड़ेंगे, वो भी अंदर वाला ब्रैकेट, बाहर वाला नहीं। तो सम फाइव सेवन, तो सम मतलब जोड़ना होता है, तो सात पाँच बारह हो जाएगा, तो अंदर आ गया बारह। फिर उसके बाद बारह को गुणा करेंगे दो से, देखो दो लिखा है यहाँ पे प्रोडक्ट, यहाँ पे बारह आ गया, फिर बारह और दो गुणा बारह दूना चौबीस। सिंपल सा क्वेश्चन है ये। पहले अंदर भाई जोड़ दो, सात पाँच बारह आ गया क्योंकि सम लिखा है यहाँ पे, फिर प्रोडक्ट लिखा है तो दो गुणे बारह हो जाएगा, तो चौबीस हो गया, उत्तर हमारा चौबीस हो गया। आगे बढ़ते चलते हैं। Impress shortcut key for new slide.
इम्प्रेस में नए स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो इसका होगा control plus M. Control plus M देखो दो तरह का काम करता है। इम्प्रेस में तो नई स्लाइड ऐड कर देगा, लेकिन बाकी सब में कैल्क हो या फिर खासकर राइटर में ये क्या करता है, क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग। कोई सा भी फॉर्मेट किया हो, कंट्रोल प्लस एम प्रेस करो, सारे फॉर्मेटिंग क्लियर हो जाएगा। तो दो क्वेश्चन ये भी पूछते हैं, कंट्रोल प्लस एम दो तरह का शॉर्टकट के काम करता है, ये दोनों आपको मालूम होना चाहिए। पहला स्लाइड में जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? गो टू फर्स्ट स्लाइड, बताइए। अब देखो इसमें भले ही आपको लग रहा हो कि इतने टाइम में 28 प्रश्न बताया, लेकिन जो आप लोग इतना समझदार तो हो ही कि आपने 28 प्रश्न नहीं बल्कि मुझे तो लगता है कि 70-75 प्रश्न आपने सीख लिया होगा। जो भी हो आप, आप तो समझदार हो ही इतना, तो ये मत सोचना कि इतने समय में इतना ही सीखा, आपने बहुत कुछ सीखा आज। आज की क्लास बहुत खास है, मेहनत मुझे भी लग रहा है, मुझे भी जानते हो ना। तो पहले स्लाइड पे दोस्तों जाना है तो कंट्रोल प्लस होम से भी हम चले जाते हैं और होम से भी चले जाते हैं, दोनों हम यूज करते हैं, इसीलिए हम ए एंड बी दोनों बता रहा हूँ मैं आपको। मान लो वहाँ पे सब नहीं देंगे तो दोनों में से एक देंगे, कंट्रोल प्लस होम ज़्यादातर पॉपुलर होता है तो उससे चले जाओगे और होम से भी चले जाते हैं वैसे। और नीचे आखिरी में जाना है तो, अभी तो फर्स्ट स्लाइड बोला, आखिरी स्लाइड में जाना है तो एंड कंट्रोल प्लस एंड दोनों यूज होता है। आखिरी में जाना है तो एंड और कंट्रोल प्लस एंड दोनों यूज होता है, तो ये भी बताना चाहिए। तो इसमें चार प्रश्न आपने सीखा। अगर A one B one C one D one क्रमशः एक दो तीन चार है, अगर कॉलम सी को हाइड कर दिया जाए तो फाइंड वैल्यू ई वन, समझ लो ई वन में ये फाइंड कर रहा है कि सम ए वन से लेके डी वन तक कितना होगा। ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा गया है पिछले महीने अभी। अब इसको हम A one B one D one की बात कर रहा है तो ए वन कहाँ है, ये है ए वन, तो उधर चलो ए वन में पहुँच जाते हैं। ए वन है, ए वन में इसको हटा देते हैं फ्लोर वाला। ए वन में क्या था, एक था, देख लेता हूँ पूरा फिर से। ए वन में एक दो तीन चार ठीक है, मैं ए वन में लिखा एक, अब बी वन में लिखूँगा, ये बड़ा हो गया, इसको छोटा कर देता हूँ पहली बात तो। बी वन में लिख देता हूँ दो, सी वन में लिख देता हूँ थ्री और डी वन में लिख देता हूँ फोर, यही तो था है ना। इसको हटा देता हूँ चौबीस यहाँ से, आपको समझा देता हूँ मैं आराम से, टेंशन मत लो कोई, आज समझ लो, मज़ा आएगा फ्यूचर में, ठीक है। अब ई वन में आपको वैल्यू लानी है, लेकिन आपको क्या बोला, सी वन को आपको हाइड कर देना है दोस्तों। अब चलते हैं उसमें, अब ये पहले बात देखो एक दो तीन चार मैंने लिखा। अब इसमें क्या है दोस्तों कि चार तीन सात तीन दस, दस आना चाहिए टोटल वैसे जोड़ के, लेकिन देखो हाइड करने की बात कर रहा है तो सी वन को मैंने कर दूंगा हाइड। हाइड कैसे होगा, सी वन को सिलेक्ट किया, फॉर्मेट में गया, देखो कॉलम को हाइड कर दूंगा तो सारा हाइड हो जाएगा। देखो सी वन गायब, सी वाला पूरा गायब हो गया। अब इसको क्या करना है, हमें टोटल करना है, यहाँ पे जोड़ना है। इसको लिख दिया बराबर, लिख दिया सम, अब ब्रैकेट क्लो ओपन किया, उसके बाद पूरा सेलेक्ट कर लेता हूँ, ए वन से लेके डी वन तक सेलेक्ट कर लिया। अब इसको बंद कर दूंगा, एंटर किया, दस आया, मतलब हाइड है फिर भी जोड़ दे रहा है वो। वैसे जोड़ोगे देखो चार दो छः एक साथ ही आएगा, लेकिन हाइड है फिर भी जोड़ दे रहा है, मतलब हमारा उत्तर दस ही होगा। मतलब आपने क्या जाना कि हाइड होने के बावजूद वो टोटल को जोड़ देता है। तो ये चीज़ सीख लिया। नेक्स्ट चलते हैं आप एफ थ्री ऑटो टेक्स्ट के लिए यूज किया जाता है लिब्रे ऑफिस में, क्या ये सही बात है या गलत बात है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बताओ। इससे भी कई सारा क्वेश्चन आप सीखोगे, कई से बताता हूँ मैं। जैसे मैं क्या करूँगा, लिब्रे ऑफिस में आपको लेके चलूँगा, उसके बाद मैं एफ थ्री ऑटो टेक्स्ट की बात कर रहा है दोस्तों। ऑटो टेक्स्ट हमेशा टूल्स मेनू में इसमें पाया जाता है, लिब्रे ऑफिस में टूल्स, और उसमें क्या बोलते हैं, उसमें जब जाओगे तो उसमें रिव्यू में होता है, वैसे किसमें एम एस ऑफिस में, लेकिन इसमें टूल्स में होता है। अब टूल्स में क्या क्या पाया जाता है ये भी समझ लो, क्वेश्चन बराबर आता है ये सब। स्पेलिंग चेक किसमें पाया जाएगा, टूल्स में। ये लिब्रे ऑफिस की बात कर रहा हूँ मैं, ध्यान समझना, उसमें तो रिव्यू में होता है, जैसे इसमें टूल्स है उसमें रिव्यू है, ये समझना उल्टा दोनों में, उसमें रिव्यू उसमें टूल्स। स्पेलिंग एफ सेवन नोट करो, शॉर्टकट की बहुत पूछते हैं एग्जाम में बार बार। टूल्स में auto spelling checking shift plus F seven, ये भी नोट करो। थीसरस ये भी control plus F seven tools में पाया जाता है। कंट्रोल प्लस थीसरस मतलब क्या होता है कि शब्द को ही पहचानता है ये, जैसे उसके सेम उसके मीनिंग को, जैसे शब्दकोश होता है ना उस तरह का। अब ऑटो टेक्स्ट ये देखो नीचे है, इसका कंट्रोल प्लस एफ थ्री है, ठीक है। इतनी चीज़ें सीख लिया, चार शॉर्टकट की प्लस ये सब कहाँ पाए जाते हैं, ये सब टूल्स मेनू में पाए जाते हैं। ये तो हो गया फॉल्स। यहाँ पे क्या होना चाहिए, कंट्रोल प्लस एफ थ्री होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गई। अब ये देखो इकतीस number LibreOffice Impress maximum zoom कितना होता है, ये तो मैंने वैसे ही लिखा है, ये हटा भी देता हूं मैं। अब बताओ आप, ऐसे क्वेश्चन आएगा तो क्या करोगे, क्योंकि फंसाने वाला क्वेश्चन है ये। लोग कंफ्यूज मेरे वाले भेजते हैं, लोग बोलते हैं सर ये क्या कर रहे हैं आप, ऐसा क्वेश्चन दे दिए, पढ़े आप तो कुछ और बताए थे, दे दिए एग्जाम में ये, अब क्या करेंगे हम लोग। तो इसका भाई जुगाड़ है, सिंपल सी बात है। क्या है जुगाड़, मैक्सिमम इसमें से तो होता नहीं है कुछ भी, मैक्सिमम कौन सा होता है, ये तीन हज़ार मैक्सिमम और मिनिमम पाँच, तीन हज़ार मैक्सिमम मिनिमम पाँच, तो दोनों तो है ही नहीं इसमें, मैक्सिमम तो दिया ही नहीं है। तो मैक्सिमम जब नहीं दिया है तो आपको सिंपल सी बात है, इसमें चारों में से जो मैक्सिमम हो वही कर दो, अपना क्या टेंशन है हमको। बात सही कि नहीं सही है? चारों में से जो, जो सबसे अधिक हो वही कर दो, ठीक है। डिफ़ॉल्ट पूछे तो अलग बात है, सौ ही कर देना, ठीक है। वैसे इम्प्रेस वाले में क्या होता है कि विंडो के ऊपर डिपेंड करता है, कितनी साइज है आपके विंडो की उसके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन सौ कर देना आपको बाय डिफ़ॉल्ट पूछे तो। ऐसे पूछे एक सौ पच्चीस कर देना। कैल्क में कितनी वर्कशीट होती है? साठ हज़ार, अड़तालीस हज़ार, नो लिमिट बत्तीस हज़ार। कैल्क में बत्तीस हज़ार आपको करना है, बत्तीस हज़ार पे कर देना है आपको, ठीक है। बत्तीस हज़ार वैसे देते हैं डेटा ढूंढने पे, लेकिन वैसे मिलता नहीं है, लेकिन सही बत्तीस हज़ार है आपका, टेंशन मत लेना बत्तीस हज़ार का। लास्ट एडिटेड स्लाइड जंप की शॉर्टकट की कौन सी है इनमें से? लास्ट एडिटेड पे जाना है आपको तो क्या प्रेस करोगे? बात कर रहा है स्लाइड की, ठीक है, तो उसके हिसाब से आपको देखना है इसको। अब देखो नीचे शुरू करते हैं। अभी आपको मैंने बताया एंड प्रेस करने पे लास्ट स्लाइड पे चले जाते हैं, कंट्रोल प्लस एंड से भी लास्ट स्लाइड पे ही जाते हैं, आखिरी स्लाइड पे। शिफ्ट प्लस एफ फाइव से क्या करते हैं कि आपका जैसे ये है इम्प्रेस, इम्प्रेस में जब स्लाइड शो पे जाओगे, देखो स्टार्ट फ्रॉम करंट स्लाइड, जिस स्लाइड पे आप हो मौजूद उसी स्लाइड से आपको स्लाइड शो स्टार्ट करनी है, तो shift plus F five press कर दो। और स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट स्लाइड, पहले स्टार्टिंग के स्लाइड से आपको अगर स्लाइड शो शुरू करना है तो एफ फाइव प्रेस कर दो, नोट कर लो ये दोनों। और लास्ट एडिटेड स्लाइड पे जाना है तो alt plus shift plus F five, काम करता नहीं, मैंने कई बार चेक किया, लेकिन क्वेश्चन आता है आंसर आपको यही देना है, सीधी सी बात है, ऐसा होता है। बाकी सब जो जो बनाया सीखना है आपको। libreoffice में A one, A two, A three, A four, A five क्रमशः इतना है तो क्या आएगा, इन सबको जोड़ोगे तो पंद्रह पचासी पी आर एस लिखना पड़ेगा, ये भी A one, A two, A three, A five पे। चलो लिख देता हूँ। ए वन पे क्या था, ए वन पे पंद्रह पचासी, ए टू, तो ए वन सॉरी इस पे ए वन को कर देता हूँ पंद्रह, पंद्रह कर दिया, उसके बाद पचासी, फिर क्या था पी आर एस ऐसे कुछ करके, हाँ पी आर एस, चलो पी आर और एस। एक चीज़ आप देख लो पहले, नंबर लिख लो तो राइट साइड हो रहा है, राइट अलाइनमेंट ऑटोमेटिक, और अगर अल्फ़ाबेट लिख रहे हो तो लेफ्ट अलाइनमेंट। नोट करो, नंबर राइट अलाइनमेंट हो जाता है ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट, और अल्फ़ाबेट लेफ्ट अलाइनमेंट हो जाता है ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट। एक चीज़ सीखा आपने। अब इसको जोड़ने की बात करा टोटल, तो लिख दिया बराबर सम पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक कर दे रहा हूँ सिलेक्ट। देखो क्या आता है इसका कहने का मतलब, इसको ब्रैकेट क्लोज नहीं किया, कर देता हूँ ब्रैकेट में इसको एकदम आराम से, कोई टेंशन मत लो, बहुत कुछ सीख रहे हो आप। सौ आया मतलब पचासी और पंद्रह को जोड़ा, इन सबसे मतलब नहीं इसको। आपने कई बातें सीख लिया, पर एक क्वेश्चन का उत्तर भी जान लिया, दूसरा ये जान लिया कि अगर उसमें नंबर और अल्फ़ाबेट दोनों लिखा हुआ है तो आपको सिर्फ नंबर को जोड़ेगा वो, बाकी कुछ चीज़ उसको मतलब नहीं, तो सौ उत्तर आपका आ गया। यही तो था, सौ उत्तर आपका हो गया। ठीक है दोस्तों, चलिए libreoffice इंप्रेस के द्वारा थ्री डी बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, सिंपल सा ही, इसको ज़्यादा सोचना नहीं है, एस कर देना, ठीक है, एस कर देना आप। शॉर्टकट फॉर पेस्ट स्पेशल, अब पेस्ट स्पेशल है, इसमें तीन क्वेश्चन है, तीन शॉर्टकट की दिया हुआ है, तीनों आपको जानना जरूरी है। क्या क्या, पहला सबसे ऊपर शुरू करते हैं, control plus alt plus shift plus V अगर हो तो समझ लेना पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट, मतलब पेस्ट करेगा अनफॉर्मेटेड, मतलब किसी भी फॉर्मेट में वो नहीं रहेगा, सामान्य हो जाएगा एकदम, पेस्ट कर देगा। Control plus shift plus V ये है पेस्ट स्पेशल, पेस्ट स्पेशल के लिए हो जाता है ये। और कंट्रोल प्लस वी सिर्फ पेस्ट के लिए होता है, तो पॉपुलर है, सब जानते हो। नेक्स्ट चलते हैं, कैल्क में काउंट फंक्शन में शब्द और नंबर काउंट होते हैं, ट्रू है या फॉल्स, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया। चलो नंबर तो हमने नंबर और सब दोनों लिखे भी हैं यहाँ पे, अब इसी से पता चल जाएगा हमारा कि काउंट से क्या आता है कि नहीं। यहाँ पे लिखते हैं बराबर, लिख देते हैं काउंट, काउंट लिख देते हैं, फिर कर देते हैं ब्रैकेट क्लोज, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक वैल्यू पूरा सेलेक्ट कर लेते हैं। सौ तक कर लूँ, सौ तक कर लेता हूँ क्योंकि वो भी नंबर है, तीन नंबर हो गया, तीन अल्फ़ाबेट हो गया हमारा, ब्रैकेट क्लोज, अब कर दिया एंटर। देखो सिर्फ तीन आया, तीन आया, पता नहीं नंबर किया कि अल्फ़ाबेट किया, ये कंफ्यूजन हो गया। तो इसको ए सिक्स को हटा के ए फाइव जब कर दोगे तो हमको ये पता चल जाएगा, देखो दो आया, मतलब सिर्फ ये नंबर को जोड़ रहा है। बात समझ रहे हो कि नहीं मेरी, क्या मैं कहना चाहता हूँ, नहीं समझ पा रहे हो, कहीं ऐसा ना ना समझ पाओ तो दिक्कत हो जाएगी दोस्तों। इसको मैं हटा देता हूँ सौ बीच से, सौ बीच से हटा देता हूँ। अब देखो इन पांचों को मैंने ऐड किया तो दो आया, मतलब दो नंबर को, तो काउंट सिर्फ और सिर्फ नंबर को ऐड कर रहा है। अगर यही काउंट के जगह पे एक भी और फार्मूला होता है, ए लिख दिया मैंने, काउंट ए, अब देखो क्या आता है, पांच लिख दिया, मतलब सिर्फ काउंट यूज करोगे तो सिर्फ नंबर जोड़ेगा, लेकिन काउंट ए मतलब अल्फ़ाबेट होता है तो अल्फ़ाबेट को भी जोड़ लेगा। तो इसके क्या शब्द और नंबर काउंट होते हैं तो फॉल्स, काउंट से दोनों काउंट नहीं होते हैं। काउंट ए यूज करना पड़ेगा आपको दोनों को काउंट करने के लिए। दो बात सीखा आपने, लिख देता हूं मैं काउंट ए, दोनों स्पेस नहीं करना होता आपको, काउंट ए लिखना पड़ेगा, नंबर और अल्फ़ाबेट दोनों जोड़ना है तो, नहीं तो सिर्फ काउंट से सिर्फ नंबर जोड़ देगा, बाकी छोड़ देगा। How to add header in LibreOffice, header कैसे ऐड करते हैं हम, इंपॉर्टेंट ये भी है। ये तो सिंपल सी बात हो जाएगी दोस्तों। इंसर्ट और हेडर, इंसर्ट में जाओगे तो सबसे नीचे हेडर और फुटर दोनों का विकल्प मिलेगा आपको, और वहीं से आप आसानी के साथ हेडर और फुटर दोनों जो मन करिए ऐड कर सकते हो। आज की क्लास जो नहीं देखेगा समझ लो उसकी किस्मत खराब है, बस यही जान लेना। जो लोग देख रहे हो किस्मत अच्छी है। थर्टी नाइन क्वेश्चन मिनिमम पाँच दो छः, मैक्सिमम पाँच दो छः, मतलब क्या हुआ, बीच में स्टार लगा हुआ मतलब गुणा, इसमें से मिनिमम वाला जोड़ेगा, इसमें से मैक्सिमम वाला निकाल के दोनों से गुणा कर दो। मिनिमम इसमें दो है, इसमें मैक्सिमम छः, छः दूना बारह, बारह उत्तर दिखा देता हूँ अभी फार्मूला में ले जाके एक बार थोड़ा सा, तो आपको सही रहेगा, कोई डाउट आपको नहीं रहेगा। जैसे यहाँ पे इसको कर देता हूँ, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देता हूँ, बारह मतलब सही बोला है ना, मिन इसमें मिनिमम जोड़ा, उसमें मैक्सिमम जोड़ा, बारह उत्तर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं। ऑफिस में फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन किस मेनू में होता है? फाइल, व्यू, एडिट या फिर विंडो। libreoffice मतलब कोई सा भी, उसमें भी सेम होता है वैसे इसका। इसमें भी जैसे दिखाऊं आपको, अगर जैसे ये libreoffice में जाओगे, जब एडिट मेनू में जाओगे, जैसे नीचे थोड़ा जाना, देखो ये find and replace control plus H, find control plus F, go to control plus G, shortcut के तीनों देखो इंपॉर्टेंट है, उम्मीद है सब लोग जानते होंगे। जो अभी बताया पेस्ट वाला देखो तीनों यहाँ दिया हुआ है, सेलेक्ट ऑल का दिया हुआ है, ऐसा सब सारी चीज़ें दी हुई है, बहुत सारा है, अंडो रेडो सब है। तो एडिट मेनू हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। libreoffice 6.0 कैल्क में डिफ़ॉल्ट रूप से सीट की संख्या, इंपॉर्टेंट ये भी है, इसमें भी बड़ा कंफ्यूजन रहता है, लेकिन आपको ऐसे क्वेश्चन आए तो आपको तीन पे ही करना है, ठीक है, बस इसमें ज़्यादा कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है। ए सीरीज नामक पेपर आकार को अधिकांश प्रिंटर समर्थन करते हैं। किस ए सीरीज मतलब किस type, A one, A two, A three, F A four, अधिकांश प्रिंटर समर्थन करते हैं, तो उसको बोलते हैं दोस्तों A four. A four size जो होता है ना, जिस पे प्रिंटर वगैरह मतलब खासकर फोटो वगैरह जब लेते हो या फिर प्रिंटर का, ए फोर नामक साइज ही सपोर्ट करते हैं, बहुत पॉपुलर साइज है ए फोर, ठीक है। libreoffice writer में पेज ब्रेक डालने की कीबोर्ड संयोजन मतलब शॉर्टकट की कौन सी है इनमें से। पेज ब्रेक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन मान लो, अभी इसके बारे में चर्चा भी हुई थी अभी हाल थोड़ी देर पहले थोड़ी बहुत, तो कंट्रोल प्लस एंटर से हम पेज ब्रेक आसानी के साथ कहीं भी डाल सकते हैं। libreoffice writer में टेम्पलेट के लिए फाइल एक्सटेंशन कौन सी होती है, इंपॉर्टेंट ये भी है।
तो इसमें क्या है, कुछ लोग डाउटफुल होते हैं, डाउट रहता है उनको। तो देखो टेम्पलेट का मतलब होता है पहले से बनी बनाई कोई फाइल होती है उसको बोलते हैं टेम्पलेट। टेम्पलेट मतलब रेडीमेड डिजाइन, पहले से डिजाइन हुई होती है, उसको बोलते हैं टेम्पलेट। तो टेम्पलेट को जब भी आप सेव करोगे तो बाय डिफ़ॉल्ट उसी नाम से सेव होगा वो, उसको बोलते हैं उसका एक्सटेंशन। तो बाय डिफ़ॉल्ट उसी नाम से दोस्तों सेव होता है जिस नाम से आपका राइटर सेव होता है। इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज कोई मत हुआ करो, समझ रहे हो बात। टेम्पलेट का मतलब सिंपल से पहले से बने बनाए कुछ फाइल्स उसी, उस, उसको ले लो, एडिट कर दो, सब कुछ कर दो, फिर उसके बाद उसको जब सेव करोगे तो ऑटोमेटिक वो राइटर वाला ही फाइल एक्सटेंशन ले लेता है ऑटोमेटिक। इसमें मतलब ज़्यादा कंफ्यूज मत होने की नहीं ज़रूरत है, ठीक है। तो टेम्पलेट वाला भी वही होगा, ओडीटी, इसलिए इसको बताया। स्लाइड व्यवस्थित या सॉर्ट करने के लिए आप निम्नलिखित में से किसका उपयोग कर सकते हैं? स्लाइड को क्या बोल रहा है, व्यवस्थित या फिर सॉर्ट। सिंपल तो क्वेश्चन तो सिंपल है, मान लो। अब इसमें देखो तो slide pane, slide sorter view और दोनों लिखा हुआ है या फिर उनमें से कोई नहीं लिखा हुआ है। समझ के बताओगे तभी सही रहेगा। कुछ लोग अंधे में क्या होता है, जैसे दोनों लिखा तो वही कर देते हैं, दोनों वाला, है ना। आपको दिखा देता हूँ, देखो अब इसमें देखा normal outline notes slide sorter. तो स्लाइड सॉर्टर अभी तो नॉर्मल है, स्लाइड सॉर्टर पर करता हूँ तो ऐसे दिखेगा आपको। अब भाई देखो, इस देखा जाए तो इस पर भी व्यवस्थित है आपका, एक है, दो होता तो दो दिखता, मान लो। देखो नॉर्मल करके बताता हूँ, जैसे आप कोई सी भी नई स्लाइड आपको कंट्रोल प्लस एम प्रेस करोगे जब तो नई स्लाइड, तीन स्लाइड हो गई हमारी, चार स्लाइड हो गई। तो स्लाइड सॉर्टर करोगे देखो व्यवस्थित हो गए, एक दो तीन चार, मतलब आपको व्यवस्थित भी है, आप यहाँ से देख सकते हो, कोई काम करना कर सकते हो, समझ रहे हो आप, साफ चारों दिख रहा है साथ में है। और एक लिखा है स्लाइड पेन, देखो यहाँ पे स्लाइड पेन सबसे ऊपर लिखा है, ये क्या होता है? ये जो लेफ्ट साइड ये दिखता है ना, इसी को बोलते हैं स्लाइड पेन, इसी को बोलते हैं स्लाइड पेन। तो देखो तो स्लाइड पेन पे भी दिख रहा है ना चारों, एक दो तीन चार, साथ में चारों देख रहे हो, व्यवस्थित भी कर सकते हो, ऊपर नीचे भी कर सकते हो, है कि नहीं? तो दोनों आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। दोनों समझ गए आप क्या क्या है। स्लाइड ट्रांजिशन के प्रभाव होते हैं जो प्रस्तुति की शुरुआत में होते हैं, जब स्लाइड किसी प्रस्तुति में बदलती है तब, या फिर जब हम किसी स्लाइड के ऑब्जेक्ट के अंदर क्लिक करते हैं, या फिर प्रस्तुत के अंत में होगा तो एक ही कोई, कौन सा होगा? तो स्लाइड ट्रांजिशन की बात कर रहा है दोस्तों, कब होता है स्लाइड ट्रांजिशन का प्रभाव? जब स्लाइड किसी प्रस्तुति में बदलती है तभी तो होगा ना। प्रस्तुति मतलब होता है प्रेजेंटेशन, जब बदलती है तो तभी उसका प्रभाव से मतलब तभी होता है। उल्टा हो गया, चलो सही कर देता हूँ इसको मैं, ये ऐसा। नेक्स्ट है हमारे सामने स्लाइड ट्रांजिशन को हटाने के लिए हम क्या करते हैं? स्प्लिट ट्रांजिशन, स्प्लिट मतलब बांटना, non transition, wipe transition, push.
हटाना है, जो भी ट्रांजिशन है सबको साफ कर देना है, हटा देना है, मूव कर देना है। तो बड़ा सिंपल है, कर दो नॉन ट्रांजिशन, सब खत्म है कि नहीं, कर दो नॉन ट्रांजिशन, सब खत्म। 48 नंबर क्वेश्चन है कि एक स्लाइड एक स्लाइड है, कैसा स्लाइड है जिससे अन्य स्लाइड के लिए शुरुआती बिंदु के रूप में प्रयोग किया जाता है। मतलब शुरुआती बिंदु, तो उसको क्या बोलते हैं, प्रथम स्लाइड बोलोगे आप कि उसको मास्टर स्लाइड बोलोगे आप, टेम्पलेट बोलोगे या फिर स्लाइड बोलोगे, सिर्फ स्टाइल सॉरी लिखा हुआ है यहाँ पे। देखो इसमें दो तीन चीज़ समझने की ज़रूरत है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक स्लाइड कि उसको बोल रहा है कि एक ऐसी स्लाइड है जिसे अन्य स्लाइड के लिए शुरुआती बिंदु, तो शुरुआती मतलब टॉप ऑफ स्लाइड, तो उसको बोलेंगे मास्टर स्लाइड। ध्यान से समझो, समझते चलो, इसको बोलेंगे मास्टर स्लाइड। लेकिन आपने ये सुना होगा जो पढ़ते होंगे अच्छे से पहले से कि एक होता है टाइटल स्लाइड, जिसको फर्स्ट स्लाइड या फिर टाइटल स्लाइड कहते हैं, तो वो अलग हो गया। ये बात सही है कि उसको टाइटल स्लाइड कहते हैं जो फर्स्ट स्लाइड होता है, लेकिन ये मास्टर स्लाइड एक अलग होता है, जैसे थंबनेल टाइप होता है ना, स्टार्टिंग स्टेज टॉप वाली। तो दोनों थोड़ा सा डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ठीक है, प्रथम स्लाइड को टाइटल स्लाइड और टॉप स्लाइड को मास्टर स्लाइड, दोनों अलग समझो। फार्मूला हेलो एंड वर्ल्ड का परिणाम क्या होगा, अब इसको मैं कॉपी करके आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो कंफ्यूज ही रहोगे आप लोग। इसको कर लिया मैंने कॉपी और इसको कर दिया यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ मैं यहाँ पे ऐसे। इसको पहले करेक्ट कर दूँ, ये वाला बराबर होना चाहिए पहले, नहीं तो हेलो वर्ल्ड एरर आ रहा है, मतलब फार्मूला ही काम ही नहीं कर रहा है। ये उत्तर हो गया हमारा, है कि नहीं दोस्तों? ये उत्तर सिंपल सा है। दे या ये क्वेश्चन आया हुआ है, मैं बता रहा हूँ, नहीं सोचो कि ऐसे हवा में बता रहा हूँ, नहीं कोई हवा में नहीं, सब आएगा। फार्मूला बराबर मैक्सिमम बी वन से लेके B three plus minimum B one B three का परिणाम क्या होगा, जहां बी वन बराबर फाइव, बी टू बराबर टू, बी टू बराबर सेवन। अभी हाल अभी थो, थोड़ी देर पहले सेम क्वेश्चन लगभग मैंने बताया आपको। देखो बी वन पाँच है, बी टू दो है, बी थ्री सात है। पूछ रहा है मैक्सिमम और मिनिमम का जोड़, मिनिमम कौन सा है, दो है, मैक्सिमम सात है, सात प्लस दो नौ हो जाएगा, हमारा उत्तर नौ हो जाएगा। इसमें कुछ करना ही नहीं है, इतना तो आप इतनी देर में इतना समझ लीजिए कि आपको जाना ही नहीं है कैल्क में, है ना, आसानी के साथ कर दोगे। Default font name in writer, font name अभी इतनी देर से आप देख रहे थे राइटर को, उसमें दिख रहा होगा पक्का, क्योंकि डिफॉल्ट पूछ रहा है तो वही दिखता है।
है कि नहीं? इतनी देर से देख रहे थे। जैसे मान लो ये क्वेश्चन नहीं बताता मैं तो कहते सर जी बताया ही नहीं थी ये क्वेश्चन, जबकि ये इतनी देर से दिखा रहा हूँ। ये क्या लिखा है? लिबरेशन सेरिफ लिखा है ना। कोई केयर ही नहीं करे, जब तक मैं नहीं कराऊंगा केयर कर लो तब तक आप लोग केयर ही नहीं करते। देखो इसमें बारह तो मतलब फॉन्ट साइज था, ये फॉन्ट नेम है लिबरेशन सेरिफ। अब इसमें ऑप्शन में है, है ये देखो ए नंबर भी लिखा हुआ है। हमारा उत्तर हो गया दोस्तों 51 क्वेश्चन कंप्लीट। 51 क्वेश्चन तो नाम का था ये। आप कितने क्वेश्चन लगभग सीखे होंगे मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। मुझे तो लगता है डेढ़ सौ प्लस हो गया होगा। क्यों दोस्तों? चलिए 51 क्वेश्चन कंप्लीट। जिसकी किस्मत होगी वही देखा होगा, जिसकी किस्मत अच्छी नहीं होगी आज की वीडियो देखेगी नहीं हो, है ना। वैसे दो क्वेश्चन आपको दे देता हूँ, उससे पहले आपसे पहले बता दूँ कि वीडियो को लाइक करना है एकदम दबा के, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा देना सबको। और एक मेरा दूसरा वाला चैनल भी है दोस्तों, उसको भी सब लोग जाके सब्सक्राइब कर लेना, जिसमें मैं मोटिवेशनल वीडियोज़ वगैरह डालता हूँ, जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उसको पेड है वो, तो जब पैसे आप पे करते हो, पेमेंट करते हो, उसके बाद आपके Email पे जाता है वो डाउनलोड लिंक, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो या फिर डायरेक्ट भी कर सकते हो, दोनों तरीका उसका होता है। तो बताना है by default sheet name in Calc, जो सीट नेम होता है कैल्क में बाय डिफ़ॉल्ट किस नेम से होता है, और shortcut key for print preview, ये दोनों क्वेश्चन का उत्तर देना है। मैंने कोशिश किया कि सारा कवर कर लूँ इसमें, और भी बहुत सारे क्वेश्चन LibreOffice के हैं वैसे होते हैं, तो मैं किसी दिन और आपको कवर कर दूंगा। वैसे इसमें मैंने बहुत कुछ कवर किया है, ठीक है। तो कोई डाउट हो तो मुझे बताना कमेंट बॉक्स में। आप सभी को ऑल the best और बेस्ट आप लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।